हेलो दोस्तों, अभी CRPF में जो क्वेश्चन जीएस के हैं वो हम लोग जीएस के क्वेश्चन देखेंगे जो अभी रिसेंटली एग्जाम हुआ 2023 में। तो इसी हिसाब से हम लोग नेक्स्ट जो आने वाला एग्ज़ाम है उसकी भी तैयारी करेंगे। तो इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे, बस नॉर्मल क्वेश्चन दिखाएँगे और आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और फिर उसी हिसाब से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो पहला ये क्वेश्चन है कि झारखंड पार्टी कांग्रेस पार्टी में विलय किस वर्ष हुआ, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन ये है न्यूट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है, तो इसका जो राइट आंसर बस सी होगा, ठीक है। अच्छा, ये जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय में मार्च 2022 में भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अदालती कार्यवाही की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू की गई, तो ये को भी क्वेश्चन देख लीजिएगा। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा स्थल को स्थानीय रूप से कोटा टिम्बा कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो है देख लीजिए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आता है, जैसे कि मोहनजोदाड़ो को नखलिस्तान, मतलब सिंध का जो नखलिस्तान बोला जाता है सिंध, इसको मोहनजोदाड़ो को, तो ये ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही बनते हैं, देख लीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का संविधान, देखिए अब ये यहाँ पर हमेशा कंफ्यूजन आता है, हमेशा भाग तीन जो है अच्छे से पढ़ के जाइए, इसमें से कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ ही जाता है, हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, क्योंकि जो एग्जामिनर है वो यहीं से क्वेश्चन जो है पुट करता है। चलिए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ऐसी स्थिति है, ये देखिए उसमें का क्वेश्चन है इकोनॉमिक का। अब देखिए इकोनॉमिक का कैसा क्वेश्चन है ये भी देख लीजिए कि इसको किस तरह पढ़ाई करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। डलहौजी के समय कौन सी घटनाएँ हुई हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में भी अच्छे से पढ़ाई करना है, ठीक है, कि किसके समय में कौन सी लड़ाई हुई है। और ये भी एक बनता है कि जो इकोनॉमी का क्वेश्चन बनता है, ठीक है, तो इकोनॉमी के भी क्वेश्चन दो हो गए हैं, ठीक। और फिर ये आता है भारतीय पर्यटन वित्त निगम लिमिटेड, मतलब अब ये जितने भी मतलब संस्थाएँ हैं ये भी आ सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है, कब बनी है, कहाँ बनी है, कैसे बनी है, क्यों बनी है, काम क्या है, हर एक चीज़ डिटेल से आते हैं, इसमें कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो उस हिसाब से हम लोगों को पढ़ाई करना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में औसत वार्षिक संबंध निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है, तो इस ये क्वेश्चन है। केरल और लक्षद्वीप में औसत वार्षिक वर्षा के आंकड़े जो हैं समान हैं, ठीक है, वर्षा के बारे में दिया गया कि हाँ कितने सेंटीमीटर वर्षा होती है, कितने एम एम वर्षा होती है, हर एक चीज़ पढ़ाई करना है। और फिर जो है सेव, सेवाल में आकार में भिन्न दो युग्मकों के संलयन को क्या कहा जाता है, ठीक है, असम युग्मकी।
तो ये क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन का लेवल देख रहे हैं आप किस तरह से पूछा जाता है, तो उसी हिसाब से पढ़ाई करना है। ऐसे नहीं कि कहाँ कहीं भी उधर उधर पढ़ लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। क्वेश्चन देखो कैसे पूछे जाते हैं, फिर उसी हिसाब से हम लोगों को तैयार कर, तैयारी करना है, ताकि आने वाले क्वेश्चन जो एग्ज़ाम है उसमें अच्छा परफॉर्मेंस, अच्छा स्कोर कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कैसे पूछे जाते हैं कि हिंदुस्तान संगीत में नाद के बारे में जो दिए कथनों में कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। नॉर्मल क्वेश्चन नहीं पूछेगा भैया, नॉर्मल क्वेश्चन पूछता ही नहीं है। जब भी पूछेगा उटपटांग तरीके से पूछेगा, फंसा के रख देगा कि, तो इसलिए जितना भी पढ़ो अच्छे से पढ़ो, कम पढ़ो लेकिन अच्छे से पढ़ो जितना पढ़ो। ध्रुपद और धमाल दोनों गायन शैली हैं, ठीक। अब बताओ ये शैलियों से क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, तो किस प्रकार की शैली है, कौन सा ताल वाद संगत के रूप संगत के रूप में बजाया जाता है, घटक किसमें बजाता है, ड्रम किसमें बजाया जाता है, तबला किसमें, तबला तो शायद कत्थक वत्थक में होगा। तो इसका जो है राइट आंसर होगा पखवाज होगा। तो उस हिसाब से देखना है कहाँ तक पूछता है, उसी हिसाब से तैयारी भी करना है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। फिर जो है पंद्रह नंबर देख लीजिएगा कैसे क्वेश्चन आते हैं, और वीडियो पॉज करके देख, देख देखते चलना। हम ऐसे नॉर्मली बढ़ाते जा रहे हैं, थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, बाकी ऐसे पढ़ाते जा रहे हैं। तो आप देखना है किस तरह क्वेश्चन आते हैं, तो उसी हिसाब से तैयारी करना है बस, और कुछ नहीं। क्वेश्चन का यहाँ से लेवल उठाना है। अब यही क्वेश्चन पूछ ले एग्जाम में तो ऐसा तो होगा नहीं भाई, ऐसा नहीं होता है, हाँ, लेकिन इसी के जो समकक्ष क्वेश्चन बनते हैं उनसे सबसे जो है पूछ लेता है। तो ये नहीं कि यही पेपर उठा के धर देंगे, ठीक। तो इससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन उठाएंगे बस। तो हमको ये देखना कि कैसे टॉपिक, किस टॉपिक से क्वेश्चन उठाते हैं, कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, और उसी हिसाब से हम लोगों को तैयारी करना है, ठीक है। तो ये देखो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आया है इसका, जो भी रांची में रेस जो वॉकिंग चैंपियनशिप हुई है, ठीक है। तो ये करंट का क्वेश्चन है, तो करंट के किससे क्वेश्चन बनते हैं ये देखना है। चलिए ने, नेक्स्ट इस पे आ गया है रोजगारी और बेरोजगारी पर, ठीक है। तो ये भी देख लेना अच्छे से। और फिर लड़ाई के बारे में दिया गया है कि जो लड़ाइयाँ हुई हैं तो उसके शासन, किसके शासन काल में हुई, कौन राजा था कौन नहीं था, तो ये सब देखना है। जैसे देवर की लड़ाई, देवर की लड़ाई जो है वो 1606 में हुई मेवाड़ और मुगल सेना के बीच में, ठीक है। और जो थानेसर की लड़ाई हुई है या पंद्रह सौ छिहत्तर के जो है छिहत्तर के आसपास हुई है हरियाणा में।
मतलब हरियाणा में ही हुई। ये थाना जो थानेसर है, ये एक मतलब वहीं के आसपास एरिया होगा, उसका ये नाम है। अच्छा, किनके बीच हुई? तो मुगल और राजपूतों के बीच हुई है, ठीक। और ये भटवाड़ी की जो लड़ाई हुई है ये 1624 में महाराष्ट्र महाराष्ट्र के पास में हुई है। और ये खानवा का जो युद्ध हुआ है ये 16 मार्च के आसपास पंद्रह सौ सत्ताईस आगरा में 35 किलोमीटर दूर खानवा गांव पड़ता है। वहीं बाबर और मेवाड़ के बीच में, मतलब बाबर और मेवाड़ के जो राजा जो राजा हैं राणा सांगा, उनके बीच में हुआ था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब देखिए ये ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि हाँ, यह क्षेत्रीय त्योहारों, विशेष रूप से वसंत त्योहारों त्यौहार चैत्र पर्व से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है। इसकी तीन अलग अलग शैलियाँ सरायकेला, पुरुलिया और मयूरभंज के क्षेत्र में आती है, जिन्हें शैलियों को मुखौटा का उपयोग करती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर छो होगा। अच्छा, ये जो मयूर, जो पुलरिया, ये सॉरी, ये जो सर सरायकेला जो होता है ये झारखंड का है, ठीक है। और ये पुलरिया जो है ये पश्चिम बंगाल के साइड में होता है। मतलब ये छाऊ हैं, बाकी ये जो हैं ये तीन राज्यों में बनाए जाते हैं, ठीक। तो जो पुलरिया है ये झारखंड, सॉरी पश्चिम बंगाल में बनाया जाता है, और ये सरायकेला झारखंड में है। और ये जो लास्ट बचता है कि मयूरभंज, ये उड़ीसा का छऊ नृत्य है, ठीक है। तो छऊ नृत्य एक है, लेकिन इसको तीन जगह बनाया जाता है, ठीक है। ये भी देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर एग्जाम में फिर से पूछे जा सकते हैं। तो ये भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद कर लेना, ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है। ये जो सरायकेला है झारखंड, ठीक है, और पुलरिया जो है वो पश्चिम बंगाल, और जो मयूरभंज है उड़ीसा, ठीक है। तो ये यहाँ यहाँ के नृत्य हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार खान मंत्रालय, ये देखिए देखो करंट का क्वेश्चन है, तो इसको भी करंट पढ़ना है, किस तरह क्वेश्चन आते हैं, किस तरह के मतलब करंट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही करंट पढ़ने हैं। सब नहीं कि जो आए सब पढ़ लिए, ऐसा नहीं, जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी के हिसाब से पढ़ाई करना है। दोस्तों अगर आप लोगों को जो एसआई अभी 2021 में पेपर हुआ है उसके उसके भी जो सेम जैसे दिखा रहे हैं वैसे देखना है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, हम दिखा देंगे। दो तीन दिन बाद वीडियो डालेंगे उसकी भी हम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
ये ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, ये भी देख लीजिएगा। और 24 में ये आता है कि पारिस्थितिकी तंत्र में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए सार्वभौमिक पहुँच बनाने के लिए प्रधानमंत्री द्वारा कौन सा अभियान शुरू किया गया? तो सुगम भारत अभियान होगा। ये देखिए करंट का क्वेश्चन है, तो करंट अगर 21 का भी आ सकता है और 2022 का भी आ सकता है, ठीक। तो मतलब जिस जैसे भी 2022-23 में पेपर होना है तो आपको बाईस के तो कंफर्म याद ही होना चाहिए, और कुछ तेईस के भी, तेईस के भी अच्छे से आना चाहिए क्वेश्चन, और बाईस के भी क्वेश्चन करंट अफेयर के अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। तो ये आखिरी क्वेश्चन है, पदार्थ में कुछ गुण होते हैं, पदार्थ के इन गुणों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो जो सी ऑप्शन होगा सही होगा। तो दोस्तों अगर ऐसी वीडियो चाहिए और भी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो।